hey everyone welcome back to my channel तो आज मैं आप सभी को इस वीडियो में एक fairness cream के बारे में बताने वाली हूँ यह fairness cream बहुत ही असरदार है आप के चेरे को गोरा और निकरा बनाने के लिए इस fairness cream का main ingredient gorgeous गुलाब यानि की रोज है और जैसे कि आप सब जानते हैं गुलाब के अंदर बहुत सारे ऐसे आंटीबिक्टेरियल आंटी ऑक्सिदेंस होते हैं जो कि आपके स्किन को टुणिंग बनाने में बहुत जड़ा मदद करते हैं यह क्रीम बहुत ज़दा effective है आप ваши आपकी स्कीन और लास्ट में हमें चाहिए ऐलोवेरा जेल तो चलिए अब इस क्रीम को बनाना शुरू करते हैं और इस क्रीम को बनाने के लिए सबसे पहले आप एक ब्लेंडिंग या ग्राइंडिंग जार में सारे गुलाब की पतिया डाल लीजिए उसके बाद हमें इसके अंदर दो बड या पीस लेने के बाद आपका गुलाब का पेस्ट कुछ इस तरह दिखेगा तो अब हमें इस पेस्ट को चानना है और आपर मैं छन्नी की मदद से इस पेस्ट को चान रही हूं और अगर आप छन्नी का इस्तमाल नहीं करना चाहते तो आप मसलिन या किसी कॉटन के कपड़ इस पेस्ट को चान सकते हैं तो इस पेस्ट को अच्छे से चानने के बाद आपका प्योर रोज वाटर रेडी है और वो कुछ इस तरह दिखेगा ये गुलाब जल ये गुलाब का रस बहुत ही असरदार होता है आप इसको नॉर्मली भी टोनर की तरह अपने फेस पेस्पे बनाना शुरू करते हैं तो स्क्रीम को बनाने के लिए हमें सबसे पहले एक कटोरी में दो बड़े चमच ये प्योर रोज वाटर लेना है उसके बाद हमें इसके अंदर एक चमच ग्लेस्टरिन डालना है ग्लेस्टरिन डालने के बाद हमें इसके अंदर आदा चमच वाइटमिनी ओईल डालना है अब हमें इन चार इंग्रियंस को अच्छे से मिक्स करना है ताकि सब इंग्रियंस एक दूसरे के अंदर अच्छे से मिल जाए और इन सबको अच्छे से मिलाने के बाद अब हम इसमें लास्ट में एक बड़ा चमच एलोवेरा जेल डालेंगे और सारे इंग्रीजिंस को बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि एक बहुती स्पूत और लंफ्री पेस्ट बने और यहाँ पर मैं थोड़ा थोड़ा करके और रोज वाटर डाल रही हूं ताकि इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा स्मूध बने और यह क्रीम फॉर्म में आने लगे अच्छे से मिक्स करने के बाद आपका यह होमेड फैरनेस क्रीम रेडी है और वह कुछ इस तरह दिखेगी और इस क्रीम की कंसिस्टेंसी मीडियम होनी चाहिए और यह बहुत ज़्यादा फ्लफी और क्रीमी भी होनी चाहिए जैसे कि मैं आपको इस वीडियो में दिखा र हूँ तो चलिए अब देखते कि इस क्रीम को कैसे स्टोर किया जाया तक कि आप इसको लंबे समय के लिए इस्तमाल कर सके तो स्क्रीम को स्टोर करना बहुत ही इसी है आप इसको किसी भी एर्टाइट कंटेर में फ्रिच के अंदर 15-20 दिन तक स्टोर कर सकते हैं यह स्किन व वाइटन करने के साथ साथ इसको एक ग्लोइंग और रेडियेंट लुक देती है यह क्रीम अगर आप रोज इस्तमाल करेंगे तो यह आपके डाक स्पॉट्स अक्ने मार्क्स पिंपल्स पिग्मेंटेशन की प्रोब्लम को जड़ से खतम कर देगी और आपकी संटान को भी ह लिए उसको आप इसक्रीम को सरकुला मोशन में कम से कम 30 to 45 seconds किले एपने पर मसाच कीजिये और आपerving कम इसक्रीम को अपनी फुल बाडी पर भी इस्तमाल कर सकते हैं और best results पाने के लिए आप इस cream को दिन में दो बार इस्तमाल कीजिए एक सुभा और एक रात को सोने से पहले ये skin whitening rose cream आपकी skin को बहुत जादा fair, glowing और radiant बनाती है और अगर आप इस cream को daily कुछ दिनों तक इस्तमाल करते हैं तो आपके skin पर से कोई भी दाग धबे, pimples या pimples के निशान जो रह गए उनको ये जड़ से खतम कर देती है तो आज के लिए बस इतना ही और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो आप इसे like और share करना न भूले और आप मेरे चानल को subscribe भी कर सकते हैं फ्यूचर में बहुत सारी easy और effective home remedies देखने के लिए